हेलो फ्रेंड, फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल मेजर Target पर। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 के samajik vigyan यानी कि Social Science के एक और महत्वपूर्ण Model Paper को देखेंगे, जो तीसरा Model Paper है। इस Model Paper में यहाँ पे टोटली 48 क्वेश्चंस को सेलेक्ट किए हुए ये सभी प्रश्न जो है ना दोस्तों आपका एन सी ई आर टी के न्यू पैटर्न पर आधारित है, ठीक है। तो जो भी विद्यार्थी इस बार फाइनल मैट्रिक बोर्ड एग्जाम देंगे 2024 में, तो ये क्लास आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्लीज़ दोस्तों इस क्लास को बिल्कुल आप शुरू से लेकर आखिरी तक कर लेते हैं ना, तो आपके बोर्ड एग्जाम में काफ़ी सारे प्रश्न है 100% देखने को मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पे चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो फटाफट से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर नोट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है सिक्स टू जीरो सिक्स है जीरो सेवन सिक्स फाइव सिक्स nine. इस नंबर को आपको सेव करना है और बोलना है कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना दोस्तों आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। और दोस्तों इस क्लास को आप बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से। तो फ्रेंड देखिएगा आज का फर्स्ट प्रश्न है जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है प्रश्न एक आएगी 1905 में बंगाल का विभाजन किसने किया था, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया लीटन ने, या फिर रिपन ने, और ऑप्शन सी है कर्जन ने, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है डर्विन ने। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको पता होना चाहिए 1905 में जो बंगाल का विभाजन किया था ना दोस्तों किसने किया था, तो कर्जन जी ने किया था। यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलती है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा, देखिए यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि 10 घंटे का आंदोलन कहाँ चला था, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिया गया इंग्लैंड में, या फिर जर्मनी में, और ऑप्शन सी है भारत में, या फिर जापान में। तो फ्रेंड 10 घंटे का जो आंदोलन चला था ना दोस्तों कहाँ पे चला था, इंग्लैंड में चला था। यानी कि इसका ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सीधी लकीरों का अतिला के रूप में किसका चित्रण किया गया है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा सीधी लकीरों का अतिला के रूप में जो ना दोस्तों किसका चित्रण किया गया है, तो बैरोन हॉस्मोन का चित्रण किया गया है। यानी कि यहाँ पे इसका सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौथा नंबर प्रश्न क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि पश्मीना ऊन किस जानवर के रोए से बनाया जाता है, ठीक है। काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो फटाफट से बताइए दोस्तों ये पश्मीना ऊन जो है ना किस जानवर के रोए से बनाए जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों भेड़ जानवर के रोए से बनाए जाते हैं। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा पांचवा नंबर प्रश्न क्या कराएगी, यहाँ पे आपको बताना है कि कांडला पतन किस राज्य में बनाया गया है, ठीक है। तो फटाफट से बताइए दोस्तों ये कांडला पतन किस राज्य में बनाया गया है। तो यहाँ पे देखिएगा पश्चिम बंगाल में या फिर महाराष्ट्र में या फिर गुजरात में, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है गोवा में, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो कांडला पतन है ना दोस्तों किस राज्य में बनाया गया है, तो गुजरात राज्य में बनाया गया, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न नहीं पूछे आते हैं कि ये कांडला का नया नाम क्या है दोस्तों, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों दीनदयाल बंदरगाह है, ठीक है। यानी कि ये जो कांडला है ना दोस्तों एक प्रकार का बंदरगाह है। बंदरगाह क्या होता है दोस्तों आपको पता होना चाहिए, जहाँ पे पानी जहाज़ों का स्टेशन जिसे हम लोग बंदरगाह कहते हैं, ठीक है। और दोस्तों आपको पता होना चाहिए ये जो कांडला पतन है ना दोस्तों ये गुजरात में स्थित है, विश्व का जो सबसे बड़ा बंदरगाह है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद रखिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में रेलवे का एक मुख्य मतलब हेडक्वार्टर कहाँ पे वही आपको बताना है। हेडक्वार्टर का मतलब होता है दोस्तों मुख्यालय। तो बिहार में रेलवे का एक मुख्यालय कहाँ है दोस्तों आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिएगा पटना में या फिर हाजीपुर में या फिर सोनापुर में या फिर ऑप्शन डी में आपका दिया गया समस्तीपुर में। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा बिहार में जो रेलवे का एकमात्र मुख्यालय है ना दोस्तों कहाँ पे है, हाजीपुर में है। और दोस्तों ये हाजीपुर कहाँ पे है दोस्तों, बिहार में है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सातवां नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में दल बदल कानून किस वर्ष लागू किया गया था, लागू हुआ था, ठीक है। फटाफट से बताइए भारत में जो दल बदल कानून लागू हुआ था ना दोस्तों कब हुआ था लागू, उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुआ था लागू, यानी कि इसका सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व में सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, ठीक है। विश्व में सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन है दोस्तों ये आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका देगा चीन या फिर अमेरिका या फिर भारत और ऑप्शन डी है फ्रांस। तो यहाँ पे हम आपको बता देते हैं विश्व में जो सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है ना दोस्तों भारत या फिर चीन या फिर अमेरिका या फिर फ्रांस, तो भारत हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये दल बदल कानून में एक प्रश्न भी पूछे आते हैं कि दल बदल कानून किस पर लागू होते हैं, तो सांसदों एवं विधायकों पर लागू होते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती हो, मुद्रा की परिभाषा किसने दी थी वही आपको बताना है, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया मार्शल ने या फिर रॉबर्टसन ने या फिर हॉटली विदर्स ने और ऑप्शन डी है सेलिंगमैन है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती हो, मुद्रा का जो ये परिभाषा दिया था ना दोस्तों कि, किसने दिया था, तो होटले विदर्स ने दिया था, होटले विदर्स ने, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना हुई थी, यानी कि राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण बैंक की स्थापना यानी कि इसकी स्थापना कब हुई थी, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड ये राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की जो स्थापना हुई थी ना, कब हुई थी, उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में हुई थी, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए भी प्रश्न जो ना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गार्डन सिटी की अवधारणा किसने विकसित की थी, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिया गया एबेनेजर हवार्ड ने, या फिर विलियम ने, या फिर नेपोलियन तृतीय ने, या फिर हॉसमैन ने। तो फ्रेंड ये गार्डन सिटी की जो अवधारणा विकसित की थी ना दोस्तों, किसने की थी, तो यहाँ पे देखिएगा यहाँ पे इसका ऑप्शन नंबर जो है ना दोस्तों ये बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, एबेनेजर हवार्ड ने विकसित की थी गार्डन सिटी की अवधारणा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए भी प्रश्न जो ना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गुटेनबर्ग का जन्म किस देश में हुआ था, ठीक है। फटाफट से बताइए दोस्तों, ये गुटेनबर्ग की जी का जन्म जो हुआ था ना दोस्तों किस देश में हुआ था, तो देखिएगा यहाँ पे ऑप्शन बी में आपका दिया गया जर्मनी, यानी कि गुटेनबर्ग की जी का जन्म कहाँ पे हुआ था दोस्तों, किस देश में हुआ था, जर्मनी में हुआ था, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे, फटाफट से बताइए, काफ़ी महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो पहले अध्यक्ष थे ना दोस्तों कौन थे, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों डब्ल्यू सी बनर्जी थे, यानी कि इसका बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि दास कैपिटल की रचना किसने की, ठीक है। फटाफट से बताइए दास कैपिटल की रचना किसने की थी, तो देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिएगा एंजल्स ने, या फिर दोस्तोयेव्स्की ने, या फिर टोलस्टॉय ने, या फिर कार्ल मार्क्स ने, ठीक है। तो फ्रेंड ये दास कैपिटल की जो रचना की थी ना दोस्तों किसने की थी, कार्ल मार्क्स ने की थी, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना प्रश्न ये कराएगी रक्त एवं लोह की नीति का अवलंबन किसने किया था, फटाफट से बताइए, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो फ्रेंड ये रक्त एवं लोह की नीति का अवलंबन जो किया था ना दोस्तों किसने किया था, तो यहाँ पे इसका ऑप्शन देखिएगा दोस्तों, ऑप्शन ए में आपका दिया गया मेजिनी ने, या फिर हिटलर ने, या फिर बिस्मार्क ने, और ऑप्शन डी है विलियम प्रथम ने। तो फ्रेंड रक्त एवं लोह की नीति का जो अवलंबन किया था ना दोस्तों किसने किया था, बिस्मार्क ने किया था, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे अभी तक जो भी विद्यार्थी इस क्लास को लाइक नहीं किए ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा, और यहाँ पे चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे डेली जो ना दोस्तों धमाकेदार क्लास चलती रहती है। और दोस्तों यहाँ पे क्लास का टाइम को नोट कर लीजिए, दोपहर में एक बजे क्लास होती है, शाम में सात बजे क्लास चलती है दोस्तों, रात्रि नौ बजे क्लास चलती है, और दोस्तों सुबह में छः बजे क्लास चलती है। तो ये सभी क्लास को आपको पूरे करते हुए जाना है, ठीक है।
चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि गेरी बाल्टी पेशे से क्या था। देखिएगा दोस्तों गेरी बाल्टी का पेशा क्या था वो आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों सिपाही या फिर किसान या फिर जमींदार और ऑप्शन डी है नाविक, ठीक है। तो फ्रेंड ये गेरी बाल्टी पेशे से क्या था दोस्तों आपको पता होना चाहिए, ये क्या था दोस्तों नाविक था। क्या था दोस्तों नाविक, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि रूस में कृषक दास प्रथा का अंत जो है दोस्तों कब हुआ था, ठीक है। रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ था? तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए दोस्तों अठारह सौ इकसठ ईस्वी में जो है ना रूस में कृषक दास प्रथा का अंत हुआ था, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि the history of the the history of the loss of Vietnam के लेखक मतलब किसने, वही आपको बताना है, इसके राइटर कौन है। The history of the loss of Vietnam के राइटर कौन है वही आपको बताना है। तो फ्रेंड इनके राइटर कौन है, फान बुई चाओ, इसको अच्छी तरीके से याद रखिएगा, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फ्रेंड ये पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव जो है दोस्तों कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ था? तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था और दोस्तों यहाँ पे लाहौर में हुआ था, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि ए I T U C इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, ऑल, यहाँ पे देखिएगा ए से होता है दोस्तों all India trade union Congress, इसका विस्तार होता है, ठीक है। यानी कि इसका जो है ना दोस्तों प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया था, ठीक है। All India trade union Congress का प्रथम अध्यक्ष जो है ना दोस्तों किसे बनाया गया था, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों लाला लाजपत राय को बनाया गया था, यानी कि इसका बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फिर यहाँ पे देखेगा नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि काली मृदा का दूसरा नाम क्या है, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया बलुई मृदा या फिर रेगुर मृदा या फिर साल मृदा या फिर आपका पर्वतीय मृदा। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा काली मृदा का जो दूसरा नाम है ना दोस्तों कौन, कौन सा मृदा है, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों रेगुर मृदा है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये काली मृदा किसके लिए उपयुक्त होती है, तो कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि भारत के किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिएगा केरल में या फिर कर्नाटक में या फिर मध्य प्रदेश में और ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश में। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए भारत के जो है ना दोस्तों मध्य प्रदेश राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है। और दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम में एक प्रश्न नहीं पूछे जाते कि भारत के किस राज्य में वन का विस्तार सबसे कम है, तो हरियाणा राज्य में वन का विस्तार सबसे कम है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके एग्जाम के लिए भी प्रश्न जो है ना बहुत ही महत्वपूर्ण है 2024 के लिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया असम राज्य में, या फिर राजस्थान राज्य में, या फिर बिहार राज्य में, या फिर तमिलनाडु राज्य में। तो देखिएगा दोस्तों आपको पता होना चाहिए ये असम राज्य में जो है दोस्तों खनिज तेल का विशाल भंडार है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा 24 नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इनमें कौन उपभोक्ता उद्योग है, ठीक है। फटाफट से बताइए दोस्तों इनमें कौन उपभोक्ता उद्योग है। तो यहाँ पे देखिएगा पेट्रोल रसायन या फिर लोह अयस्क या फिर चितरंजन लोकोमोटिव या फिर चीनी उद्योग। तो फ्रेंड यहाँ पे उपभोक्ता उद्योग जो है ना दोस्तों कौन है, चीनी उद्योग है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न नहीं पूछे आते हैं कि गन्ना सबसे अधिक कहाँ पे होती है, तो उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी में होती है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे 25 नंबर प्रश्न क्या कराया कि यहाँ पे आपको बताना है कि नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को कितने भागों में बांटा गया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फ्रेंड इसको अच्छी तरीके से याद रखिएगा, नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को मुख्य चार भागों में बांटा गया है, यानी कि इसका ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराया कि यहाँ पे आपको बताना है कि कुशेश्वर स्थान किस जिले में स्थित है, ठीक है। तो फ्रेंड फटाफट से बताइए कुशेश्वर स्थान जो है ना दोस्तों किस जिले में स्थित है, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों ये जो है ना दरभंगा जिले में स्थित है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया राजगीर में, या फिर बोध गया में, या फिर बिहार शरीफ में, और ऑप्शन डी है पटना में। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए ये जो संजय गांधी जैविक उद्यान है ना दोस्तों एक प्रकार का क्या होता है, चिड़ियाघर है, ठीक है। और दोस्तों ये कहाँ पे स्थित है, तो ये पटना में स्थित है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि 2001 में सब मतलब 2001 में बिहार की कुल जनसंख्या कितनी थी वही आपको बताना है, ठीक है। तो 2001 में जो बिहार की जो कुल जनसंख्या थी ना दोस्तों कितनी थी, तो देखिएगा दोस्तों 8 करोड़ से क्या थी दोस्तों अधिक थी, ठीक है। यानी कि यहाँ पे इसका सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। प्लीज़ दोस्तों यहाँ पे आपको एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद करते हुए जाना है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराया कि यहाँ पे आपको बताना है कि उच्चावच प्रदर्शन के लिए हैसुर विधि का विकास किसने किया था, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो उच्चावच प्रदर्शन के लिए हैसुर विधि का जो विकास किया था ना किसने किया था, तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिया गया है गुटेनबर्ग ने, या फिर लेहमान ने, या फिर निगर ने, और ऑप्शन डी है रिटर्न ने। तो फ्रेंड इसका जो सही और सटीक आंसर हो जाएगा लेहमान हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे इसका बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं। तो आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है, ठीक है, यानी कि कौन ऐसा उद्योग है जो चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में उपयोग करता है, तो फ्रेंड वो होता है सीमेंट उद्योग, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराएगी।
यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था जो है दोस्तों किस संस्था में है, ठीक है। तो भारत में औरतों के लिए आरक्षण की जो व्यवस्था की गई है दोस्तों पंचायती राज संस्था में है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि लोकसभा में निर्वाचन हेतु कुल सीटों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो लोकसभा में निर्वाचन हेतु कुल सीटों की जो संख्या है ना दोस्तों कितनी है, पाँच सौ तैंतालीस सीटें हैं, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन भारतीय किसान यूनियन के नेता थे। काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए। तो फटाफट से बताइए दोस्तों भारतीय किसान यूनियन के नेता कौन थे दोस्तों, आपको पता होना चाहिए जयप्रकाश नारायण या फिर यहाँ पे मोरारजी देसाई, फिर महेंद्र सिंह टिकैत या फिर चौधरी चरण सिंह। तो इसका जो सही और सटीक आंसर हो जाएगा ना दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भारतीय किसान यूनियन के नेता कौन थे, महेंद्र सिंह टिकैत थे, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी, ठीक है। तो फटाफट से बताइए दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया ब्रिटेन में या फिर भारत में या फिर फ्रांस में और ऑप्शन डी है यूएसए में, ठीक है। तो भारत यहाँ पे देखिएगा दोस्तों राज्य मतलब राजनीतिक दलों की न्यूज़ सबसे पहले जो है ना दोस्तों किस देश में पड़ी थी, तो ब्रिटेन देश में पड़ी थी, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा पैंतीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस किसके फैसलों में व्यक्तिगत पूर्वाग्रहों की अधिकता रहती है, ठीक है। तो किसके फैसलों में व्यक्तिगत पूर्वाग्रहों की अधिकता रहती है दोस्तों, तो देखिएगा यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया लोकतांत्रिक या फिर राजशाही के या फिर गैर लोकतांत्रिक या फिर तानाशाही, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए गैर लोकतांत्रिक व्यक्तिगत पूर्वाग्रहों की अधिकता रहती है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फटाफट से बताइए भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की जो नियुक्ति करता है ना दोस्तों कौन करता है, तो देखिएगा दोस्तों प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति या फिर संसद और ऑप्शन डी उपराष्ट्र उपराष्ट्रपति। तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो है ना दोस्तों बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, राष्ट्रपति करता है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में किसे विशेष राज्य दर्जा प्राप्त है, काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों। यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिया गया बिहार या फिर आंध्र प्रदेश या फिर जम्मू कश्मीर और ऑप्शन डी है गुजरात। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए ये जो जम्मू कश ये जो जम्मू कश्मीर है ना दोस्तों इसे विशेष राज्य दर्जा प्राप्त है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो सूचना के अधिकार आंदोलन की जो शुरुआत हुई थी ना दोस्तों कहाँ से हुई थी, तो राजस्थान से हुई थी, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे इसका ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार के किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक यानी कि सबसे अधिक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए बिहार के पटने जी पटने जिले की प्रति व्यक्ति है ना दोस्तों सबसे ज़्यादा है, और यहाँ पे शिवहर जिले की जो प्रति व्यक्ति है ना दोस्तों सबसे कम है। साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे इसका ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे चालीस नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने होते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने हैं दोस्तों, ऑप्शन ए में आपका दिया गया एक या फिर दो, और ऑप्शन सी है तीन, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया चार। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए वैश्वीकरण के मुख्य कितने अंग होते हैं दोस्तों, चार अंग होते हैं, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि स्वर्ण भूषणों की परिशुद्धता को सुनिश्चित करने के लिए किस मान्यता प्राप्त चिन्ह का होना आवश्यक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों स्वर्ण भूषणों की परिशुद्धता को सुनिश्चित करने के लिए जो है दोस्तों किसका होना आवश्यक होता है, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे इसका ऑप्शन ए में आपका दिया गया आईएसआई मार्ग या फिर होल मार्ग या फिर एग मार्ग। तो फ्रेंड होल मार्ग का होना आवश्यक है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे हम जो है ना काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 48 क्वेश्चंस को कराएंगे जो आपके board exam 2024 के एग्जाम में 100% देखने को मिलेगा, क्योंकि ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि फुट डालो और राज करो की नीति अपनाई थी, किसने अपनाई थी? तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों फुट डालो और राज करो की जो नीति अपनाई थी ना किसने अपनाई थी, अंग्रेजों ने अपनाई थी, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि योजना आयोग के अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड योजना आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं ना दोस्तों कौन होते हैं, तो यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिया गया प्रधानमंत्री या फिर गृह मंत्री या फिर वित्त मंत्री या फिर प्रधानमंत्री यहाँ पे भी दिया हुआ है, यहाँ पे मुख्यमंत्री दिया हुआ था ऑप्शन ए में। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा योजना आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं ना दोस्तों कौन होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड है यहाँ पे देखिएगा चवालीस नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि साख का क्या अर्थ है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो साख का जो सही और सटीक अर्थ होता है ना दोस्तों क्या होता है, विश्वास करना होता है और ऋण मतलब ऋण लौटाने की क्षमता होता है, यानी कि ये दोनों होता है। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पे इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पैंतालीस नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि बांग्लादेश के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति कौन है, ठीक है। तो बांग्लादेश के नोबेल पुरस्कार से जो सम्मानित व्यक्ति थे ना दोस्तों कौन थे, प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस थे, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे इसका बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में सेवा क्षेत्र को सामान्यतः कितने भागों में बांटा जा सकता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो भारत में सेवा क्षेत्र को सामान्य सामान्यतः जो है ना दोस्तों दो भागों में बांटा जा सकता है, इसे आपको याद होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे इसका ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि डब्ल्यू टी ओ का विस्तार रूप है, यानी कि डब्ल्यू टी ओ का विस्तारित रूप क्या वही आपको बताना है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों ये डब्ल्यू टी ओ का जो विस्तारित फॉर्म है ना दोस्तों, फुल फॉर्म क्या होते हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, विश्व व्यापार संगठन कहते हैं। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। ये भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न को देख लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है प्रश्न एक रहा है कि सूखा किस प्रकार की आपदा है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो सूखा है ना दोस्तों, ये प्रकृति के द्वारा घटित आपदा होती है, जैसे कि सूखा हो गया, बाढ़ हो गया, सुनामी हो गया, ठीक है, और ज्वालामुखी हो गया, ये सभी क्या होते हैं दोस्तों, प्रकृति के द्वारा घटित आपदा होती है, इसीलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं, प्राकृतिक आपदा कहते हैं। और दोस्तों मानव जनित आपदा क्या होते हैं, जैसे कि बम विस्फोटक हो गया दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे आतंकवाद हो गया, ये काफ़ी सारे क्या होते हैं दोस्तों, मानव जनित आपदा होते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे टोटली जो है ना 48 objective question को पढ़ा चुके हैं, जिनमें से आपके बोर्ड एग्जाम में काफ़ी सारे प्रश्न 100% देखने को मिलेगा। इस वीडियो में एक एक क्वेश्चन को जो है ना दोस्तों आप अच्छी तरीके से याद कर लेते हैं तो आपके बोर्ड एग्जाम में 100% काफ़ी सारे प्रश्न जो है ना बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। और दोस्तों अगर आप ये 48 क्वेश्चन आप फटाफट से अगर देख लिए हैं, मतलब पूरा वीडियो को देख लिए, तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में जाके बताइए कि 48% में से आपको पहले से कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर आता है। इसका जवाब आप हमें आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा दोस्तों। और यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, और यहाँ पे वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे एच डब्ल्यू क्वेश्चन का आंसर आपको क्या लगता है, तो एच डब्ल्यू क्वेश्चन आपके लिए लिया गया है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सुंदरवन किस राज्य में स्थित है, ठीक है। तो देख सकते हैं ऑप्शन ए में आपका दिया गया बिहार में, या फिर उत्तर प्रदेश में, या फिर पश्चिम बंगाल में, या फिर मध्य प्रदेश में। तो इसका जो भी राइट आंसर लगता है ना तो कमेंट सेक्शन में जाके आप हमें बता सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे वेबसाइट पे डेली धमाकेदार टेस्ट चलती रहती है, तो जिस भी विद्यार्थियों को टेस्ट वगैरह देने नहीं आता है तो सबसे पहले आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइएगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर है सिक्स टू जीरो सिक्स है zero seven six five six nine. इस नंबर को आपको सेव करना और बोलना है कि सर व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना दोस्तों आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। तो फिर मिलती है यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना दोस्तों, thank you. और यहाँ पे देखिएगा शाम में 7 बजे क्लास में मिलते हैं, ठीक है। आप लोग 7 बजे क्लास में जरूर जुड़िएगा दोस्तों। 7 बजे क्लास जो होगा ना शाम में काफ़ी धमाकेदार क्लास होगी, ठीक है। तो फिर मिलते हैं यहाँ पे अगले क्लास में।